नमस्कार मेरे मित्रों, स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में। दोस्तों, यह चिट्ठा स्वयं धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का लिखा है। अगर गलत निकला तो तुम्हारी जिंदगी भर पैरों के नीचे रहूंगा। जी हां दोस्तों, आज की सच्चाई आपको पूरी तरह से तहलका मचाकर रख देगी। दोस्तों, आज से आपके जीवन में एक ऐसा घटना होने जा रहा है जिसे सुनने के बाद आप बेहोश हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि आज यह वीडियो आपके लिए इतना ज्यादा भाग्यशाली है कि इसी से तय होगा कि आगे आपके जीवन में क्या बदलाव होगा, कौन से अच्छे बुरे परिवर्तन आपकी जिंदगी में होंगे और उनका प्रभाव क्या पड़ेगा। क्या जीवन भर आपको परेशानियों का ही सामना करना पड़ेगा? क्या कभी आपको खुशियां मिलेंगी या फिर नहीं, और मिलेंगी भी तो कैसे? तो दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब और समाधान सब कुछ आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। तो अब आप लोग बिल्कुल ही अकेले में वीडियो को शुरू से अंत तक और बेहद ही ध्यान से देखिएगा। आज का यह वीडियो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। अगर अभी नहीं देखोगे तो बाद में बहुत पछताओगे। जी हां दोस्तों, तो चलिए बिना समय गंवाए वीडियो को आरंभ करते हैं। लेकिन उससे पहले जितने भी महाबली हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक लाइक जरूर करें। साथ ही दोस्तों, कमेंट बॉक्स में पूरे सच्चे मन से और सेवा भाव के साथ महाबली हनुमान जी का नाम जरूर लिखें। मेरे प्यारे दोस्तों, अब आपको बता दें कि अगले सात दिनों के भीतर आपके जीवन में यह समय एक ऐसा घटना होने जा रहा है जो कि आपको पूरी तरह से हिलाकर रख देगा। जी हां दोस्तों, यह ऐसा घटना होगा जो कि आज से पहले ना ही कभी हुआ था और ना ही कभी होने वाला है। लेकिन दोस्तों, यह समय ग्रह गोचर की ओर से भी बड़ी ही भयंकर संकेत मिल रहा है। ऐसा योग और एक ऐसा घटना जो आपके जीवन को ऊंचाइयों तक ले जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इस बात को सुनते ही आप लोग खुशी से झूम उठेंगे। जी हां दोस्तों, आपके लिए ऐसी खुशखबरी लाया हूं जिसे सुनने के बाद आपका पूरा जीवन ही बदल जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आपने जीवन में पिछले जो भी परेशानियां झेले थे, जो भी कष्ट झेल रहे थे, आपका जितना भी नुकसान हुआ था, तो अब उन सभी चीजों का समाधान अब आपको मिलेगा। अब आपको यह समय वह सारी खुशियां मिलने वाली हैं, या यूं कहें कि आपके जीवन में उन सभी चीजों की भरपाई होने वाली है जो आपसे पहले छीन चुका था। जी हां दोस्तों, अगले आने वाले सात दिनों में ऐसा चमत्कार होने जा रहा है जो कि आपको भी हैरान कर देगा। दोस्तों, आपको पहले लगता था कि आपके जीवन में कभी खुशियां नहीं मिलेंगी, लेकिन अब इन दिनों के बीच में ही ग्रहों ने बड़ा परिवर्तन कर लिया है, जिनकी वजह से इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिल रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि अब से आपके सभी क्षेत्रों में किस्मत तहलका मचाकर रख देंगे और अब तो आपकी अड़ोस पड़ोस में आपकी तरक्की को देखकर हड़कंप भी मचाएंगे। आप इतना ज्यादा तरक्की करेंगे कि हर जगह सिर्फ आपके ही चर्चे होंगे, कोई और आपका मुकाबला भी नहीं कर सकेगा, क्योंकि दोस्तों स्वयं महाबली हनुमान जी का आशीर्वाद आप पर पड़ रहा है। आप समझ भी नहीं सकती कितना बड़ा आपको खुशखबरी मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय आप किसी भी क्षेत्र में प्रयास करेंगे उसमें आपको काफी तरक्की मिलेंगे। आपको ऐसे भी कार्य करने होंगे जो कि दोस्तों आपको बेहद ही बड़ा लाभ दिलाएगा। इतना ही नहीं, अगले आने वाले दिनों में आपको ऐसे पांच संकेत मिलेंगे जो आपका संपूर्ण जीवन ही बदल देगा। जी हां दोस्तों, अब आने वाले सात दिनों तक आपको कोई रोक नहीं सकता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि आखिर वह कौन सा संकेत जो कि आपको आने वाले समय में मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि अगर इन दिनों महाबली हनुमान जी का वानर रूप आपके घर के आसपास में अगर दिखाई देता है तो दोस्तों ये बहुत बड़ा संकेत है। अगर आपके घर के आसपास या फिर आप कहीं भी जाते हैं और अगर आपको वानर का दर्शन हो जाए तो आपका जीवन ही बदल जाएगा। अगर आपको यह दिख गया तो समझ लीजिए कि आप बहुत भाग्यशाली हैं, जो कि आपको इतना बड़ा संकेत और वह भी स्वयं हनुमान जी इतने शुभ समय पर देने वाले हैं जो आपके ग्रहों की स्थिति को भी बदल देगा। इसके उपरांत दोस्तों, इन दिनों किसी भी चीज को आप प्राप्त कर लेते हैं, अर्थात अगर कोई भी चीज आपको यूं ही रास्ते पर चलते हुए कहीं पड़ा मिल जाता है, जैसे कि किसी भी प्रकार का सिक्का, पैसा या फिर दोस्तों कोई भी कीमती थी, तो समझ लीजिए कि आने वाले दिनों में आपको बहुत बड़ा वरदान मिलेगा और वह भी स्वयं हनुमान जी आपको देंगे। इसके उपरांत दोस्तों, अगर आपके घर या आपके घर के आसपास कोई नाग देवता यानी कोई सांप दिखाई देता है तो दोस्तों ये बहुत भाग्यशाली और भयंकर संकेत है। इससे भी आपको जल्द ही अच्छी और बड़ी खुशखबरी मिलेगी। और यही नहीं, अब तो दोस्तों आज से ही और अभी से ही आपके जीवन में कई सारी खुशियां आएंगी। आने वाले अगले सात दिनों का यह समय आपके लिए नई उमंग से भरा रहने वाला है। आपका हंस मुख स्वभाव दूसरों को खुश रखेगा। कहीं रुका हुआ पैसा इन दिनों आपको वापस मिलेगा, जिससे आर्थिक हालात में सुधार आएगा। तो वहीं इन दिनों अपने परिवार के साथ कहीं घूमने का प्लान बनाएंगे। बच्चे आज घर पर खेल कूद में व्यस्त रहेंगे। बाकी आज किसी अनुभवी व्यक्ति से मिलकर आपको अपनी कई समस्याओं का हल भी मिल जाएगा। इसके उपरांत दोस्तों, जीवन साथी आज आपके ऊपर साथ ध्यान देंगे और आपकी बातों को ध्यान से सुने। छात्रों के लिए भी यह समय अच्छा रहने वाला है। जैसा कि दोस्तों समय आपके लिए अनुकूल रहने वाला है, तो वहीं इन दिनों आप किसी भी पुरानी बातों में ना उलझे। जो व्यापारी अपने कारोबार के सिलसिले में घर से बाहर जा रहे हैं, उनके लिए धन लाभ के योग बन रहे हैं। आपकी रुचि सामाजिक गतिविधियों में ज्यादा रहेगी और किसी ऐसे इंसान से मिलने की संभावना है जो बिजनेस में आपको लाभ दिलाएगा। इसके अलावा भी दोस्तों, इन दिनों आपका व्यक्तित्व लोगों को आपकी तरफ आकर्षित कर सकता है। ऑफिस के कार्य को पूरा करने में बस जल्दबाजी ना करें तो वही प्रभावशाली लोगों का सहयोग आपके उत्साह को दोगुना कर देगा। साथ ही साथ दोस्तों, इन दिनों आपने घर लेने का विचार करेंगे, परिवार से इस पर विचार विमर्श करेंगे। बाकी बच्चे आज आपको अपनी उपलब्धियों से गर्व का अनुभव कराएंगे और दिन को खास जैसा बनाने के लिए मैं और उदारता के छोटे-छोटे टॉफी लोगों को दें। समय का सदुपयोग करना सीखें और दोस्तों, आप कुछ रचनात्मक करने की कोशिश करें। इसके उपरांत ड्राई फ्रूट का बिजनेस कर रहे लोगों को इन दिनों अच्छा से अच्छा मुनाफा होगा। बिजनेस को और आगे बढ़ाने का प्लान बनाएंगे और आप इन दिनों सफल भी होंगे। इसके अलावा दोस्तों, आपके इन दिनों जीवन साथी का प्यारा बर्ताव आपका दिन खुशनुमा बना देगा। बाकी दोस्तों, जो लोग अपने करीबियों या रिश्तेदारों के साथ मिलकर बिजनेस कर रहे हैं, उन्हें आपस में तालमेल बैठाकर काम करने की जरूरत है। अपना समय और ऊर्जा दूसरों की मदद करने में लगा है, लेकिन ऐसे मामलों में पढ़ने से बचें। दिन से आपका कोई लेना देना नहीं है तो कहीं परिवार के साथ हंसते खिलखिलाते हर पल का आनंद लेते हुए आप अच्छा महसूस करेंगे और माता-पिता के साथ आज आप बिजनेस को नई दिशा देने के बारे में विचार करेंगे और साथ ही उनकी की सलाह दी लेंगे। दोस्तों, जिंदगी का भरपूर लुत्फ उठाने के लिए अपनी महत्वाकांक्षाओं को काबू में रखें। इसके अलावा कुछ जातकों को इन दिनों किसी महिला की मदद से आपको कारोबार या नौकरी में आर्थिक लाभ होने की संभावना है। आज से आपको अपनी सोच सकारात्मक रखकर कार्य करने की जरूरत है। बाकी अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो आज से किसी जानकार की मदद से जॉब मिलेगी और छात्र हैं तो आपका मन पढ़ाई में खूब लगेगा। साथ ही अगर कोई महत्वपूर्ण परीक्षा देते हैं तो आपको अच्छे परिणाम की प्राप्ति भी होगी। दोस्तों, घर की जरूरतों को आज नजरअंदाज ना करें। आपके परिवार को आपसे बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, जिसके चलते आपको थोड़ी और मेहनत करने की आवश्यकता है। इन दिनों आप किसी करीबी रिश्तेदार से देर तक फोन पर बात कर सकते हैं और अपने जीवन में चल रही बातों को शेयर करेंगे। जैसा कि हमने बताया ही था कि इन दिनों अगर आपकी योजना बाहर घूमने फिरने की है तो आपका वक्त हंसी खुशी और सुकून भरा रहेगा, तो वही आप घर के सजावट का सामान खरीदने मार्केट जाएंगे। बाकी दफ्तर के कामकाज में ज्यादा व्यस्तता के चलते आज आप घर देर से पहुंचेंगे। आज से कोई व्यक्ति आपकी बातों को सुनने से ज्यादा अपनी बातें कहना पसंद करेगा।
इसके अलावा भी आप अपने मित्रों से मिलने का प्लान बना सकते हैं। घर के बड़े बुजुर्गों से आपकी अच्छी बातचीत होगी और कुछ नई जानकारी मिलेगी जो आपके लिए कारगर साबित होगी। इसके उपरांत दोस्तों, जैसा यह समय आपके लिए अच्छा रहने वाला है तो वही बिजनेस में प्राप्त हुआ धन आप दो बार अपने बिजनेस में ही लगाएंगे और किसी आवश्यक कार्य में आपके भाई बहन सलाह लेंगे। आप भी वक्त पड़ने पर उनका मदद करें, बाकी आपको भी काफी अच्छा लगेगा। दोस्तों, इन दिनों आपके व्यवहार में आए पॉजिटिव बदलाव से आपको प्रसन्नता होगी। इसके अलावा वकालत कर रहे छात्रों के लिए यह समय शानदार रहने वाला है। आप इन बहुत सारी खुशियों का आनंद उठाएंगे। वहीं चंद्रमा के गोचर के कारण यह समय आपके लिए और भी ज्यादा अनुकूल हो जाएगा। आप खुद को शांत महसूस करेंगे। इसके अलावा अगर बहुत प्रयास करने के बाद भी आप में से कुछ लोग अपने कैरियर को लेकर दुविधा में हैं और अपनी रणनीति पर फिर से विचार कर रहे हैं, तो अच्छा होगा कि आप किसी सलाहकार की सलाह लें। अब तक जो काम रुके पड़े थे वह आपके उच्च अधिकारी की सहायता से अब धीरे धीरे पूरे होने शुरू हो जाएंगे। तो वही यह समय आप में से कुछ लोग आर्यमान और आशावादी होंगे। अपने लक्ष्य को ध्यान में रखकर काम करें। आपके लिए आगे सोचने और भविष्य की योजना बनाने के लिए यह समय बेहद ही अच्छा रहेगा। तो के संबंध में प्रियजनों के साथ किसी भी गलतफहमी को जल्दी से दूर कर लेंगे। इसके अलावा यह समय कोई विद्यार्थी अगर अपने कैरियर को लेकर किसी उलझन में है तो उन्हें किसी ने पूर्ण कार्य सलाहकार से बात करनी चाहिए। ध्यान रहे कि आप सही सलाहकार का चुनाव करें जो कि आपको अच्छी सलाह दे सके। इस सलाह का पूरा लाभ उठाएं, सब कुछ सही होगा। आज उन लोगों को ढूंढें जिन्होंने अपने कैरियर में बहुत सफलता प्राप्त की है। उनसे आपको यह समझने की कोशिश करनी चाहिए कि वह उस स्थान तक कैसे पहुंचे। उनके द्वारा किए गए चुनाव और गलतियों से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। बाकी आज आपका दिन खुशनुमा ही रहने वाला है। जीवन साथी की राय लेने से यह समय आपके बिजनेस में बड़ा धन लाभ होगा, जिससे घर में छोटी सी पार्टी होगी। इस राष्ट्र के प्रोफेसर के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। किसी अच्छे कॉलेज से लेक्चर के लिए ऑफर आ सकता है। लो के स्टूडेंट्स आज के आगे की पढ़ाई करने के लिए फॉर्म भरेंगे तो साथ ही माता-पिता का आशीर्वाद लेने से आपके सारे कामों में सफलता जरूर मिलेगी और आज आपके सोचे हुए काम ही पूरे होंगे। अगर से आज नए बिजनेस की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए शुभ है। आज से अब किसी दोस्त से चल रही अनबन आपकी कोशिश करने से समाप्त हो जाएगी। जैसा कि हमने बताया ही था कि जीवन साथी के सहयोग से आपको किसी बड़े काम में सफलता मिलेगी।
वहीं दोस्तों, इन दिनों आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर रहेगी। व्यापार को बढ़ाने का प्लान भी बेहद ही अच्छे ढंग से सफल रहेगा। इसके ऊपर आ स्वास्थ्य में यह समय आत्मा देखभाल को प्राथमिकता देना आवश्यक है। यदि आप स्वयं को गति नहीं देंगे तो बढ़ी हुई ऊर्जा और उत्साह आपको थका सकता है। अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के पोषण के लिए समय अवश्य निकालें। ऐसी गतिविधियों में संलग्न रहे जो विश्राम और तनाव से राहत को बढ़ावा देती है। योग्यता दोस्तों, आपके चारों ओर ऊर्जावान हलचल के साथ संतुलन बनाना और अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना महत्वपूर्ण, जैसा कि कई जातकों को पिछले कुछ दिनों से आप स्वास्थ्य की समस्याओं से लगातार परेशान हो रहे हैं, लेकिन आप आज से अगर इनके लिए यह सारे संतोषजनक तरीका अपनाएंगे तो काफी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। ध्यान रखें कि कोई भी तरीका समय तो लेता ही है, बस आपको धीरज रखना होगा। लेकिन यह भी तय है कि अगर आप नियमों का सही से डॉट पागल करेंगे तो काफी हद तक अपनी परेशानी से मुक्ति पा लेंगे। तो वही दोस्तों, अगर आपको आंख से संबंधित कोई परेशानी है तो डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाएं। फिर भी अगर आपको आंख से देखने में कोई परेशानी है तो आज आप शरीर की जांच करा सकते हैं। आपकी आंख से संबंधित कोई परेशानी होने के संकेत हैं, इसलिए बाद में पछताने से अच्छा होगा आप पहले ही सावधान रहें। इसके अलावा लव लाइफ की भी बात करें तो दोस्तों, कुछ हफ्तों से आपका किसी खास पर क्रश है और आप उससे अपने प्यार का इजहार करने के लिए साहस नहीं जुटा पा रहे हैं। तो दोस्तों, आज आप अपनी भावनाओं को व्यक्त करने और दिल की बात कहने के लिए पर्याप्त साहस जुटा पाएंगे। शुरुआत में आप नर्वस हो सकते हैं, लेकिन बाद में सब ठीक हो जाएगा और आप खुश रहेंगे। आपके संचार कौशल पर ध्यान देने की आवश्यकता है, खासकर जब आप अपने प्रियजनों से बात कर रहे हो। इसके अलावा दोस्तों, इन दिनों को जातकों का साथी आपसे दूर रह सकता है, यहां से कुछ दूरी बनाकर रख सकता है। बहुत ज्यादा चिंता ना करें, क्योंकि यह एक स्थायीकरण है और सामान्य मिजाज है। यह बस कुछ ही समय की बात है और कुछ मीठी बातें या पूरा खाना पकाने से काम चल जाएगा। अपने रिश्ते में धैर्य बनाए रखें। बाकी दोस्तों, बड़ों की सलाह सुनना आपके लिए अच्छा रहेगा, किंतु कई कारणों से दिन पूरा उलझा हुआ नजर आ रहा है और आज आपके लिए मुश्किल समय आ सकता है। बस अपने अहंकार को नियंत्रण में रखें और अपने शब्दों, वाक्यांशों आदि के चयन पर ध्यान दें। आज अपने और पार्टनर के बीच की बातचीत को टूटने ना दें। बाकी आपको अपने व्यक्तिगत मामलों में अधिक शामिल होने की आवश्यकता है।
इसके उपरांत दोस्तों, अगर आप अपनी भावनाओं को छुपाना जारी रखते हैं और इसे एक डाइट लपेटे में रखते हैं तो यह आपके रिश्ते के लिए खतरनाक हो सकता है। आपका गुस्सा यह समय टूट सकता है, इसलिए बेहद सावधान रहें और थोड़ा धैर्य से काम लें। ढेर सारी सुखद बातचीत करें और सब कुछ ठीक हो जाएगा। परिवार में सुखद क्षण उपस्थित होंगे। आप दिन के लिए बहुत रोमांस और उत्साह का अनुभव करेंगे। दोस्तों, आपकी बातचीत का अंदाज बेदाग होना चाहिए, जिससे घर में स्थितियाँ शांत होंगी। बाकी मौजूदा झगड़ा अलग-अलग कारणों से भी हो सकता है। आप दोनों को उसी का मुकाबला करना होगा। वही परिवार के सदस्यों और करीबी रिश्तेदारों का सहयोग आपको सुकून देगा। इसके साथ ही आप में वह क्षमता है कि आप अपनी मीठी बातों और शांत और संयमित रवैया के माध्यम से एक समस्याग्रस्त रिश्ते को एक प्यार भरे रिश्ते में बदल सकते हैं। आपको आज ही यह करना होगा और अपने अपने संबंधों से अशांति को दूर करने का बीड़ा उठाना होगा। किसी भी मामले में आप आना कुएँ, बच्चों का विकास और उनकी प्रगति में कमी आपके लिए चिंता का विषय होगी। हो सकता है कि बिना आपके रिश्ते के लिए ठीक ना हो तो वही जो लोग अभी कुछ महीनों से प्रेम संबंध में हैं और अगर आप अभी भी रिश्ते में उस चिंगारी को महसूस नहीं कर पा रहे हैं तो आप दोनों को उस दिन गाड़ी को जलाने और मतभेदों को दूर करने की दिशा में काम करना होगा। इतना मुश्किल नहीं होगा, आपको बस एक दूसरे के लिए प्यार चाहिए। आपके साथी के साथ संबंध बहुत उत्साहजनक नहीं हो सकते हैं, क्योंकि विवाद उत्पन्न होने की थोड़ी बहुत संभावना है। आपको इस पहलू में समायोजन करने की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि यह आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखें कि रिश्ते मौसम की तरह होते हैं। वे समय के साथ बदलते और विकसित होते रहते हैं। आज आपको कुछ नए तत्व का परिचय देना पड़ सकता है, ताकि यह ताज़ा बना रहे और यह आप दोनों के बीच दिल से दिल की बात होगी। आप दोनों अंततः एक अच्छी समझ विकसित करेंगे। आपके रिश्ते में विवाद उत्पन्न होने की संभावना है। मतभेदों को दूर करना और खुशी के स्तर को बनाकर रखना आवश्यक है। दोस्तों, आपका रचनात्मक दृष्टिकोण और समस्या को सुलझाने के कौशल आपके आसपास के लोगों पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा। अपने प्यार को एक खास सरप्राइज ना भूलें। इससे आपका दिल खूबसूरत बनेगा। जैसा कि दोस्तों, अपने अनुभव और योजनाओं से आप इस समय सफलता के शिखर पर हैं। लेकिन कुछ ज्यादा कैसे भी हैं जिन्हें लव लाइफ में आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने की जरूरत है। फिल्म के योग बन रहे हैं, किंतु अगर आप अपने पार्टनर को लेकर आश्वस्त नहीं है तो एक बार फिर से सोच लें, किसी बर्थडे की सलाह काम आ सकती है।
दोस्तों, अब वह पल आ चुका है जब आपको सही समय पर सही निर्णय लेना है। आज से आप जो चाहेंगे वही पाएंगे। अपने स्पेशल दोस्त के साथ बैठकर भविष्य की बात करने से अधिक रोमांटिक और क्या हो सकता है। बस एक दूसरे पर पूरा विश्वास करें ताकि लाख मुसीबतों के बाद भी आपका यह बंधन ना टूटे। तो दोस्तों, आज का यह वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।